Hi friends, we are going to solving this question. Question को देखते हैं। 24 is divided into two parts, okay, such that 7 times the first part added to 5 times the second part makes 146. Find each part. देखो क्वेश्चन का रहा है कि 24 एक नंबर है जिसे दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। दो पार्ट में डिवाइड किया जाता है। फर्स्ट पार्ट का जो भी फर्स्ट पार्ट है, फर्स्ट पार्ट का सेवन टाइम्स और सेकंड पार्ट का फाइव टाइम्स को ऐड किया जाता है। आफ्टर आफ्टर एडिशन आपको इक्वल टू कितना आ रहा है, 146 आ रहा है। तो आपको वो दोनों नंबर फाइंड आउट करना है, दोनों पार्ट फाइंड आउट करना है। देखो सपोज मैं अभी आपको रफ में बता रहा हूँ, उसके बाद आपको पूरा जो भी प्रोसीजर है, जो भी लॉन्गेस्ट लिखने का वो सब बताऊंगा, ठीक है। तो मान लो कि आपके पास क्या है, एक 24 नंबर है, ठीक है। इसको दो पार्ट में डिवाइड करना है। आपको तो नहीं मालूम है कि फर्स्ट पार्ट क्या होगा, सेकंड पार्ट क्या होगा। तो हम कुछ, कुछ पल के लिए मान लेते हैं कि फर्स्ट पार्ट को हमने, चलो सपोज हम मान लेते हैं एक्स हो गया। हम मान लेते हैं कि जो फर्स्ट पार्ट है हमारा वह क्या है, एक्स है। तो सेकंड पार्ट क्या होगा, मान लो कि हमारा 24 को दो भागों में हमने डिवाइड किया, फर्स्ट पार्ट हमारा मिल गया एक्स है, तो सेकंड पार्ट क्या होगा, टोटल जो है, टोटल में से फर्स्ट पार्ट को सेपरेट कर देंगे तो क्या आपका सेकंड पार्ट मिल जाएगा ना। कि मतलब देखो टोटल में से अगर आप फर्स्ट पार्ट को सेपरेट कर देते हैं तो आपका सेकंड पार्ट तो जरूर मिल जाएगा एकदम। तो टोटल में से आप फर्स्ट पार्ट को सेपरेट कर दोगे तो आपका सेकंड पार्ट मिल जाएगा। अब देखो कह रहा यह फर्स्ट पार्ट है, कह रहा है फर्स्ट पार्ट का जो फर्स्ट पार्ट है, फर्स्ट पार्ट का सेवन टाइम्स और जो यह सेकंड पार्ट है और सेकंड पार्ट का फिफ्थ टाइम्स का एडिशन जो होता है, दोनों का सम मतलब seven x plus five times of twenty four minus of x जो है यह इक्वल टू कितना हो जाएगा, इसको ऐड करोगे तो 146 के इक्वल हो जाएगा, ठीक है। यह आप, मैंने आपको रफ बताया और इसको आगे सॉल्व करेंगे, एक्स का वैल्यू आएगा, उसके बाद आपने first part and then second part को आप कैलकुलेट कर लोगे। अब पूरा होल प्रोसीजर कैसे आप एग्जाम में लिखोगे उसके लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है। देखो मान लेते हैं कि लेट द फर्स्ट पार्ट, ठीक है, let the first part part be x, ठीक है। हमने मान लिया कि जो फर्स्ट पार्ट है वह एक्स है, ठीक है। Let the second part, let the second part be, इसको लिख सकते हैं let the first part be x and second part, ये लेट लिखने की आपको कोई जरूरत नहीं, ठीक है। सेकेंड पार्ट भी कितना होगा, 24 माइनस एक्स। अब कह रहा है कि आपको सेवन टाइम्स, देखो सेवन टाइम्स इसको लिख भी सकते हो ना भी लिख सकते हो, ठीक है। Seven times of first part First part seven times of first part कितना है, मतलब सेवन टाइम्स, मतलब एक्स का सेवन टाइम्स मतलब सेवन एक्स, और फाइव टाइम्स ऑफ जो है सेकंड पार्ट, ठीक है, मतलब जो आपका सेकंड पार्ट यही ना है ट्वेंटी फोर माइनस एक्स, इसका फिफ्थ पार्ट, ठीक है। अब कह रहा है देखो सेवन एक्स टाइम मतलब फर्स्ट पार्ट का सेवन टाइम्स और सेकंड पार्ट का जो है सेकंड पार्ट का फिफ्थ टाइम्स को जब ऐड करोगे वह होगा इक्वल टू वन फोर्टी सिक्स। मतलब जब सेवन एक्स प्लस फाइव यहाँ पे लिख दोगे अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन लिख दोगे and twenty four minus x equal to कितना होगा one forty six, and then आप सेवन एक्स प्लस फाइव से ट्वेंटी फोर को मल्टीप्लाई करो कितना होगा आपका, देखो फाइव फोर जा ट्वेंटी एंड फाइव टू जा टेन और टू ट्वेल्व, उसके बाद five, five into x minus five x equal to one forty six, seven x minus five x equal to one forty six, इधर प्लस में इस साइड आएगा तो माइनस आएगा, देन सेवन में से फाइव गया two x, one forty six में से वन ट्वेंटी गया कितना हुआ आपका जो ट्वेंटी सिक्स हो गया, तो x equal to twenty six by two, then two से कैंसिल होगा मतलब थर्टीन बार में, ठीक है, मीन्स एक्स इक्वल टू अब कितना आ गया थर्टीन, ठीक है, एक्स आपने थर्टीन निकाल दिया, तो आपने फर्स्ट पार्ट को क्या एज्यूम किए थे, फर्स्ट पार्ट जो आपका फर्स्ट पार्ट जो है, फर्स्ट जो पार्ट है उसे आपने एक्स माना था, तो एक्स इक्वल टू कितना हो गया थर्टीन, ठीक है, एंड सेकेंड पार्ट को, सेकेंड पार्ट को आपने क्या माना था twenty four minus x, okay, तो ट्वेंटी फोर माइनस एक्स कितना है थर्टीन है, तो देन ट्वेंटी फोर में थर्टीन गया कितना हुआ इलेवन हुआ, ठीक है, तो आप लिखोगे hence first part and second part is thirteen and eleven respectively, ठीक है। तो प्लीज़ दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगे और आपके लिए हेल्पफुल है तो प्लीज़ चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब प्लीज़ ज़रूर करें, क्योंकि आपका लाइक एंड सब्सक्राइब ही मोटिवेट करता है दोस्तों। Okay, thank you friends.